अशनिवार का शुप दिन है और आज के दिन लोग शनी भगवान की अराधना करते हैं कहा जाता है कि नियमित रूप से शनी देव की पूजा करने से इंसान को शनी के दोशों से छुटकारा मिलता है शनी देव को न्याय का देवता माना जाता है कहा जाता है कि शनी इंसान को उसके कर्मों के अनुसार ही फल देते हैं इसलिए इंसान शनी देव के नाम से थोड़ा भेभीत सा हो जाता है आपको बता दे इनसान को जरा भी परिशान होने की जरूत नहीं है अगर आपके कर्म अच्छे हैं तो शनी देव कभी भी आपको किसी प्रकार का कोई दंड नहीं देंगे अब आपको बता दे इन दो राशियों के किसमत बदनने वाली है अब इनके जिन्दगी में बहुत कुछ नया होने वाला है शनी देव की कृपा से चलिए आपको बताते हैं उन दो राशियों के बार में बड़े ही विस्तार से जिसमें से पहली राशी है मेश अब मेश राशी वाले जातक को शनी देव की किरपा से मस्त मौला जिन्दगी जीने को मिलेगी काफी आराम दायक जीवन व्यतीत करते हुए नजर आ रहे हैं और बात करें आपके आने वाले समय के बारे में जीवन में कई खुशियां आती हुई नजर आ रहे हैं जीवन में किसी ऐसे व्यक्ति का भी आगमन होने वाला है जो कि चंद पलों में आपके लिए बहुत ही जादा खास हो जाएगा दूसरी राशी है कन्या बात करें कन्या राशी की तो शनी देव की किरपा से पे कोई नुकसान हुआ है पिछले दिनों तो अब उसकी भी भरपाई होने का समय आ गया है इसी तरह रोजान अपनी राशियों पर अपडेट पाने के ले देखती रहे हमारा चैनल और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूले